हेलो स्टुदेंट्स, तोड़े वी आर गोंग तो रीड इंग्लिस प्रैक्टिस बुक, पिक्निक, पेज फिफ्टी-फॉर, लेट अस रिमेंबर इस एंड देट आर यूस्ट फॉर वन अब्जेक्ट, हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं और अभी भी ध्यान देना है कि द देज और त वन अब्जेक्ट के लिए यूस करते हैं जब एक शामान रहता है तो हम लोग ढ़क्शे और तो एक वस्टू, एक वस्टू जब रहता है तब थीज और यूस करते हैं these and those these and those कभ यूज़ करते हैं are used for more than one object एक से अधिक समान के लिए these और those यूज़ करते हैं these and these कभ यूज़ करते हैं are used for object closer to you अगर कोई चीज तुम्हारे नज़्दीक है और वो एक है तो तुम these यूज़ करोगे और एक से अधिक है तो these यूज़ करोगे और उसी तरह that अगर कोई एक समान आपसे दूर है तो that यूज़ कीज़ेगा अगर कई समान आपसे दूर है एक से अधिक तो वहाँ पर आप those यूज़ कीज़ेगा समझ में आ गया होगा बोलिये तो एक बार और समझा दे this and that are used for one object this or that एक object के लिए एक वस्तू के लिए use किया जाता है these and those plural के लिए use किया जाता है are used for more than one object these these नजदिक के समान को बोलते हैं और दोज दूर के समान को बोलते हैं these and these are used for object closer to you अगर singular चीज हमारे नजदिक है तो उसमें this लगेगा टी एच आई एस और अगर plural चीज हमारे नजदिक है तो उसमें t-h-e-s-e लगेगा are used for objects closer to you that and those that and those are used for objects away from you that that अगर एक समान आपसे दूर है तो that लगाएंगे अगर एक से अधिक समान आपसे दूर है तो दोज लगाएंगे अब हम लोग sentence को देखते हैं now fill in the blanks with this and these fill in the blanks with this and these यहाँ एक हैं है तो हम लोग कहते हैं दीस इस हैं एक हैं तो कहते हैं दीस इस हैं और वो एकदम नजदिक है पास है यहाँ पर दीस लगाते हैं these are used for objects closer to you यह आपसे एकदम नजदिक है इसलिए यहाँ दीस लगाएं हैं यहाँ पर एक सदीक फूल है यह भी नजदिक है यहाँ दीस लगाएंगे यहाँ बॉल singular person है singular thing है यह नजदिक है यहाँ पर दीस लगाएंगे यहाँ प्लेट में चैरी देख रहे हैं more than one तो यहाँ पर दीस लगाएंगे यहाँ पर इस गल के हाथ में पैंसिल्स देख रहे हैं more than one तो यहाँ पर भी दीस लगाएंगे यहाँ इस बॉल के हाथ में शिर्फ एक पतंग देख रहे हैं तो यहाँ पर भी दीस लगाएंगे यह तो हो गया पेज 54 पेज 55 में क्या है second, fill in the blanks with that and those that or those fill in the blanks with that or those यहाँ कहीं कहीं that लगाना और कहीं कहीं those लगाना है that कहां लगाना है जो दूर है और one object है जैसे that is a rocket यहाँ that लगाना है that is a rocket यहाँ पर stars अनेक है तो यहाँ पर दोज लगाएंगे stars तो हमेंसा दूर ही होते हैं यहाँ दोज लगाएंगे दोज आर स्टार्स बटरफ्लाइज दोज आर बटरफ्लाइज यह दूर है इसलिए इसमें दोज लगा रहा है स्पून भी दूर है इसलिए इसलिए देट इस पून एक वस्तु है बहुत सारा कप है इसलिए दोज लगेगा दोज आर कप्स एरोप्लेज एक एरोप्लेज है इसलिए इसलिए देट इस एन एरोप्लेज देट इस एन एरोप्लेज कार है देट इस एकार देट इस एकार समझ में आ गया होगा पहले पेज में पेज 54 में दीज और दीज लगाना था जो एक है उसके के लिए दीज लगाना था और एक से अधी के लिए दीज लगाना था और पेज 55 में जो दूर है लेकिन एक वस्तु है उसके के लिए देट लगाना था और जो अनेक वस्तु है उस इसके के लिए दोज लगाना था, यह दूर की ही बात इस पेज में की जा रही है, अगर एक वस्तु है तो देट लगाएंगे और एक से अधीक है तो दोज लगाएंगे, जैसे 2000 स्टार्स इसी तरह से, आप लोग यह दोनों पेज, पेज 54 और 55 करके भेजिएगा, थैंक यू दो थैंक, ब दोजू है।